का है, 300 किलोमीटर चला है, सिर्फ 300 किलोमीटर चला हुआ है या।
जी, सिर्फ 300 किलोमीटर चला हुआ है। ओके जी, से लेके लास्ट तक अराउंड 20 KTM है, सारे मॉडल अवेलेबल है फ़िलहाल। सो 700 किलोमीटर चली है।
हाँ,
लोग कुछ भाई मेरे बोलते हैं कि मीटर टैम्परिंग तो नहीं होता है कि मतलब जैसे 20,000 किलोमीटर चली है तो सिर्फ आप 5,000 बता रहे हैं।
नहीं नहीं सर, अपन ऐसा कुछ करते ही नहीं, अपना सब जेन्युइन काम है।
Hey guys, how are you all? This is Arbaz and welcome back to my YouTube channel Arbazkhanvlogs. So आप लोग डिमांड करते हैं KTM के ऊपर। सो आप लोग गाइस देख सकते हो यहाँ से लेके लास्ट तक अराउंड 20 KTM है, सारे मॉडल अवेलेबल है फ़िलहाल। सो फ़िलहाल मैं हूँ bullet raja में और हमारे साथ हैं पार्थ भाई।
Hello
Welcome to my channel. एक बार सारे भाइयों को हाई कर दो।
हेलो।
सो अभी अवेलेबल KTM में कितने स्टॉक हैं भाई,
20 स्टॉक्स है
और मॉडल की मैं बात करूँ तो?
अपने पास। duke 390 है, duke 250 है, duke 200 है, RC 200 है, RC 390 है और RC 125 है
अच्छा जी, ओके, मतलब ऑलमोस्ट सारे मॉडल्स हैं KTM के।
सारे।
सो ये वीडियो सिर्फ स्पेशल KTM के ऊपर होने वाली है। सो सारी बाइक्स की डिटेल जानेंगे विथ मॉडल, प्राइस, क्या क्या हम लोगों को फैसिलिटी मिलेगी और कितना किलोमीटर चला है। सो वीडियो को स्टार्ट। सो भाई जैसे कि आप लोगों की डिमांड मेरे पास आती है KTM को लेके सबसे ज़्यादा, तो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा यहाँ से लेके लास्ट तक अराउंड 20 KTM यहाँ पे खड़ी है। अगर आप लोगों को एक नहीं जमी तो दूसरी देख सकते हो, दूसरी नहीं जमी तो तीसरी देख सकते हो। सो सबसे फर्स्ट मैं बात करूँ तो इस RC 200 की, तो पार्थ भाई इसके बारे में हम लोगों को कुछ बताओ।
ये 2019 की गाड़ी है, 3000 किलोमीटर चली है।
जी जी,
ये आपको फाइनल रेट 1,75,000 में आ जाएगी।
इसका नया प्राइस, मार्केट प्राइस क्या है?
2,25,000 रुपीज़ का,
अच्छा, सिर्फ 2019 यानी एक साल चली हुई, और आप लोग इसमें कितना बचा सकते हैं? अराउंड 50,000।
50,000 to 60,000।
Okay, अब बात करूं सेकंड जो बाइक है वो RC 390 है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे जितने भी बाइक्स हैं काफ़ी मुझे पर्सनली अच्छी कंडीशन में लग रही हैं। और इसका क्या मॉडल है और क्या प्राइस है पार्थ भाई?
ये अप्रैल 2019 की है, 700 किलोमीटर में चली है। ये आपको 2,25,000 में आ जाएगी।
700 किलोमीटर चली है।
हाँ,
लोग कुछ भाई मेरे बोलते हैं कि मीटर टैम्परिंग तो नहीं होता है कि मतलब जैसे 20,000 किलोमीटर चली है तो सिर्फ आप 5,000 बता रहे हैं।
नहीं नहीं सर, अपन ऐसा कुछ करते ही नहीं, अपना सब जेन्युइन काम है।
जी, मतलब जेन्युइनिटी के वजह से ही bullet raja मानी जाती है।
हाँ, इसके लिए इतना है।
जी, और बात करें तो अब ये जो तीसरी बाइक है RC 200, सो इसके बारे में बताएं भाई।
ये भी अप्रैल 2019 की है, ये 1900 किलोमीटर चली है। ये आपको 1,90,000 में फाइनल आ जाएगी।
अच्छा, 1,90,000 रुपीज़ में।
90,000।
कोई भाई अपना आएगा वीडियो देख के और बोलेगा कि अरबाज का ब्लॉग देख के आए, तो उसके लिए कुछ कंसेशन होगा या नहीं?
हाँ होगा ना, क्यों नहीं होएगा।
हो जाएगा, ठीक है। तो बताना है कि भाई वीडियो देख के आया तो कुछ पार्थ भाई आपके लिए कर देंगे। और अब बात करें इस वाली बाइक की, तो मैं शाहनवाज भाई को बोलूँगा भाई इस बाइक का ये बाइक दिखाएं हमारे व्यूअर्स को। सो इसके बारे में बताएं भाई। RC 200
ये जून 2018 की है, 7000 किलोमीटर चली है। ये आपको आ जाएगी 1,55,000 में।
1,50,000 55,000 रुपीज़ में।
हाँ।
सो फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ से देख सकते हो अभी तक हम लोगों की RC की सीरीज़ चल रही थी, यहाँ से सारी ड्यूक है। तो पार्थ भाई, ये ड्यूक जो मुझे दिख रही है इसका क्या मॉडल है, क्या प्राइस है इसमें?
ये duke 125 है, 2018 का है, 300 किलोमीटर चला है, सिर्फ 300 किलोमीटर चला हुआ है।
जी, सिर्फ 300 किलोमीटर चला हुआ है। ओके जी।
ये आपको 1,15,000 रुपये में फाइनल आएगी।
न्यू की क्या प्राइस है इसकी?
1,65,000,
कितना रुपये बचा लिए मेरे व्यूअर्स ने?
40 to 45,000 रुपये,
ओके, और सिर्फ 300 किलोमीटर चला है। 300 किलोमीटर एक KTM Duke के लिए कुछ भी नहीं है।
कुछ भी नहीं है।
फ्रेंड्स, अब जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो duke 200 काफ़ी आप लोगों की डिमांड आती है मुझे कमेंट में, और इसके बारे में बताएं भाई कितना किलोमीटर चला है ये?
ये 3000 किलोमीटर चला है, ये 1,65,000 रुपीज़ की है।
जी,
हाँ,
1,65,000 रुपीज़ में आ जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं तो duke 200 2018 का मॉडल है, कितना किलोमीटर चला हुआ है?
18, 14,000,
14,000 किलोमीटर चला है। प्राइस क्या होने वाला है इसका?
1,35,000।
1,35,000। और दो और duke 200 दो हो चुकी है। अब तीसरी दिखाएं भाई, ये तीसरी जैसे आप देख पा रहे हो, इसके बारे में बताएं भाई।
ये 2018 की है, 9000 किलोमीटर चली, ये भी 1,35,000 में आपको आ जाएगी। 35 है।
1,35,000 रुपीज़ में आप लोगों को मिल जाएगी। अब जो duke 200 फिर से चौथी बार, इसके बारे में पार्थ भाई बताएं।
ये 2017 की है, 10,000 किलोमीटर चली है, 1,25,000 रुपये में आ जाएगी।
जी, 1,25,000 रुपये में आ जाएगी। duke 100 और duke 200 की बात करूँ तो सबसे कम प्राइस अपने पास कितना है?
ये 1,25,000 वाली।
1,25,000 रुपीज़ सबसे कम प्राइस है यहाँ। अब तक का duke 200 चल रही थी, अब duke 250 आ गई है। भाई इसके बारे में बताएं।
ये 2018 की है, 8100 चली है, वो 1,55,000 में आपको आ जाएगी।
जी, 1,55,000। अच्छा पार्थ भाई, एक मेरा सवाल है जो कि लोगों के माइंड में रहता है, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, कोई भी बाइक एक्सीडेंटल होती है?
हाँ। नहीं नहीं, अपन एक्सीडेंटल बाइक ही नहीं रखते अपने पास।
अच्छा, मतलब कोई भी एक्सीडेंटल बाइक में यहाँ पे डील नहीं होती है।
नहीं नहीं,
और जैसे कि काफ़ी लोगों के माइंड में ये दिमाग मतलब क्वेश्चन रहता है कि हम लोग सेकेंड हैंड यूज़ बाइक लेने जा रहे हैं, सो हम लोगों को अच्छी मिलेगी नहीं अच्छी मिलेगी, उसकी क्या गारंटी रहेगी आपके पास में, मतलब आप ये बताएं।
हाँ सर, आपको कहाँ शंका रहेगी दिमाग में तो आप आपका मैकेनिक लेके आप चेक भी करा सकते हो, हमें इससे भी कोई इशू नहीं है।
अच्छा हाँ जी सही है। और मतलब आपका तो मैकेनिक बता ही देगा, मैकेनिक लोग बता ही देते हैं गाड़ी देख के साथ ही।
हाँ,
अब बात करते हैं इस duke 250 की, तो ये duke 250 बताओ भाई।
ये भी 2018 की है, 1000 किलोमीटर चली है, वो आपको आ जाएगी 1,55,000 में।
जी 1 लाख, अच्छा ठीक है।
55,000 में।
अब इस duke 250 की सीरीज़ ही है, तो अब इसके बारे में बात करते हैं।
ये 2017 की है, 8,800 चली हुई है, वो आपको आ जाएगी 1,25,000 रुपये में।
जी 1,25,000 में मिल जाएगी। अब यहाँ से मुझे दिख रही है duke 390, ठीक है, इसके बारे में बताएं भाई। ये फर्स्ट जो बाइक हमारी होने वाली है, इसको दिखाओ भाई।
ये 2018 की है, 8,000 किलोमीटर, ये आपको 2 लाख रुपए में आ जाएगी।
2 लाख रुपए में। नई की क्या प्राइस होती है भाई?
3,06,000 रुपये में।
3,06,000। व्यूअर्स ने कितना बचा लिया?
1,06,000 रुपये।
1,06,000 रुपये बचा लिया, सिर्फ 2 साल यूज़ है। अब बात करते हैं जो दूसरी RC 390 जो होने वाली है हमारी, सॉरी जो हमारी होने वाली duke 390 दूसरी वाली, इसके बारे में बताएं भाई।
ये भी 2018 की,
जी बोले बोले आप।
ये भी 2018 की है, कुछ 8 के 10 हज़ार किलोमीटर चली है, ये 2,15,000 की है।
2,15,000 रुपये में मिल जाएगी। अब इसकी बात करें तो ये वाली की क्या होने वाला है?
ये 2018 की है, 3,000 किलोमीटर, ये है 2 लाख रुपए में।
अच्छा, जैसे कि आप लोगों ने देखा सारी KTM की डिटेल्स मैंने आप लोगों के साथ कवर की और पार्थ भाई ने मेरे साथ कोऑपरेट किया, बहुत बहुत शुक्रिया। और एक चीज़ मुझे आप लोगों से क्लियर करनी थी, अभी मैं आया तो पार्थ भाई ने मुझे बताया कि भाई आप वीडियो में जो LOAN FACILITY के बारे में बताते हो, सो आसाम से फ़ोन करते हैं, यूपी से फ़ोन करते हैं रिगार्डिंग लोन कि लोन होगा या नहीं, सो पार्थ भाई से ही जानेंगे। पार्थ भाई आप बताएं।
ये अपने मुंबई लोकल के बॉम्बे लोकल्स के ही होगा और विदाउट इनकम प्रूफ लोन नहीं अवेलेबल है।
अच्छा,
अपने इनकम प्रूफ रहेगा तो ही लोन अवेलेबल है।
मतलब मैं आप लोगों को अच्छे से समझाऊं तो भाई ऐसा बोल रहे हैं कि अगर आप मुंबई के हो तो ही आपको लोन मिलेगा और आप सैलरीड पर्सन होना चाहिए।
सैलरी बिजनेस में IT हो, सैलरी में बैंक स्टेटमेंट में तो रिफ्लेक्शन देखता है, सैलरी स्लिप भी होगा तो और बेटर है।
जी जी जी। मतलब एक इनकम सोर्स आपकी होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि आप कुछ भी इनकम नहीं कर रहे हो तो आपको लोन मिल जाएगा, सो ऐसा नहीं है। और भाई आप लोग आ सकते हो अगर वीडियो अच्छा लगा तो, और प्राइस भी अगर आपको अच्छी लगी तो। देखो भाई कहीं पे भी मत जाओ, लिटरली मैं बोल रहा हूँ, मुझे ये शॉप और यहाँ के स्टाफ भाई लोग बहुत पसंद है पर्सनली, और बहुत झोल है यार मार्केट में, मतलब आप बन जाओगे, लेकिन यहाँ पे अगर आप बनोगे सो इस चीज़ को मुझे बताना, मुझे कमेंट में लिखना कि भाई ऐसी ऐसी मेरे साथ चीटिंग हुई है। पर्सनली मैं आऊँगा और आपका सपोर्ट दूंगा इस शॉप में, मानते हैं पार्थ भाई?
मानते पक्का।
ठीक है। So I hope you like this video, और कमेंट में आप क्वेरी पूछ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं अपने भाई के चैनल को। सो पार्थ भाई लास्ट है, कुछ बोलना चाहेंगे मेरे व्यूअर्स को?
भाई को थोड़ा सपोर्ट करो अपने, बार बार हमारे इधर आएंगे, शूट करेंगे अपन नया कंटेंट, न्यू प्रीमियम बाइक्स आएंगी।
ओके जी
भाई के वीडियो में देखना, भाई को कमेंट में बात करो, कभी इधर आ जाओ डायरेक्टली, कोई इशू नहीं है।
जी ओके जी ओके। सो पार्थ भाई बहुत बहुत शुक्रिया। और भाई लिटरली काफ़ी प्रीमियम बाइक्स आती हैं यहाँ पे, आपको यही चैनल पे देखने मिलेगा। सो सब्सक्राइब कर दो, अब क्यों रुके हो यार।